नमस्कार बच्चों, स्वागत है आप सभी लोगों का basic siksha के इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर। और मैं मनीष यादव आपको पढ़ा रहा हूँ न्यूमेरिकल एबिलिटी को। हम लोगों ने कल की क्लास तक न्यूमेरिकल एबिलिटी में मेंसुरेशन को समझा था, तो हमने ऑलमोस्ट सारे के सारे मेंसुरेशन को समझ लिया है। अब आप लोगों को और प्रैक्टिस करनी है तो आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप वही सारी वीडियो को दोबारा से देख लीजिए और दोबारा से जो क्वेश्चन मैंने कराए हैं उनको एक बार और कोशिश करिए कि सही हो पाते हैं या नहीं हो पाते हैं। और दूसरा है कि आपको जहाँ से भी इंटरनेट या कहीं से भी उस लेवल के क्वेश्चन देखने को मिलते हैं तो आप उनको सॉल्व करने का प्रयास कीजिएगा, ठीक है ना। जितना ज़्यादा न्यूमेरिकल एबिलिटी हो या मैथ का कोई भी सेक्शन हो, जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना उसके अंदर आपको मजबूती मिलेगी, सीधी सी बात है, ठीक है। चलिए, तो सभी लोग गुड आफ्टरनून, सभी लोग गुड आफ्टरनून। जल्दी जल्दी सभी लोग जुड़ जाइए, सभी लोग जल्दी जल्दी जुड़ जाइए। गुड आफ्टरनून सभी लोगों को। चलिए, तो जिन लोगों को जुड़ना था, जिन लोगों को पढ़ना था, हाँ मैं ही पढ़ाऊँगा। क्या हुआ अर्पिता? चलिए, तो आज हम लोग जो बात करने वाले हैं वो नंबर सिस्टम के अंदर बात करने वाले हैं Divisibility रूल्स की। हम लोग आज बात करेंगे नंबर सिस्टम के अंदर Divisibility रूल की। आप लोगों ने अगर PYQ को ध्यान से देखा होगा तो वहाँ पे 2 3 4 क्वेश्चन आपको, वहाँ पे 2 3 4 क्वेश्चन आपको क्लियरली कहाँ से दिखे होंगे, Divisibility रूल से। डायरेक्ट पूछ लेता है कि ये जो नंबर दिया गया है या 7 से डिविजिबल होने वाला दिए गए नंबर्स में से कौन सा नंबर है, 11 से डिविजिबल होने वाला दिए गए नंबर में से कौन सा नंबर है। ये आपको डायरेक्टली एग्जाम में पूछा गया है, आपको डायरेक्टली ये चीज़ एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है। तो इसलिए हम लोग आज पढ़ेंगे Divisibility रूल के बारे में कि विभाज्यता का नियम होता क्या है। कोई बड़ी सी संख्या, विशालकाय संख्या एक छोटे से नंबर से डिवाइड हो जाएगी, ये हम कैसे पता लगाते हैं, ठीक है ना। वॉइस सब ठीक आ रही है ना, या वॉइस अभी भी दिक्कत कर रही है, एक बार बता दीजिए। वॉइस ठीक आ रही है या दिक्कत कर रही है? सबसे पहले देखते हैं कि 2 की डिविजिबिलिटी क्या होती है। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि मेरे भाई 2 की डिविजिबिलिटी क्या होती है, कोई संख्या 2 से डिविजिबल कब कहलाती है, ठीक है। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए। जैसे आपके पास कोई संख्या है, फॉर एग्जाम्पल आपके पास कोई संख्या है 5 7 3 2 1 3 5 2, इतनी बड़ी आपके पास संख्या है। आपको बताना है कि ये संख्या आपकी डिविजिबल है 2 से या नहीं है, ठीक है ना। आपको बताना है ये इतनी बड़ी संख्या आपकी 2 से डिविजिबल है या नहीं है। मतलब कोई संख्या 2 से डिविजिबल होगा तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, हम उसकी बात करेंगे। अब हम लोग क्या करेंगे, अगर कोई संख्या हमें कहनी है कि 2 से विभाजित है या नहीं है, तो हम केवल केवल और केवल उस संख्या के आखिरी डिजिट को देखते हैं, ठीक है ना। हम उसके यूनिट डिजिट की बात करते हैं। क्या करते हैं मेरे भाई, हम उसके यूनिट डिजिट को देखते हैं। अगर उसका यूनिट डिजिट जो है वो डिविजिबल हो जाए, अगर यूनिट डिजिट हो जाए डिविजिबल किससे, यूनिट डिविजिबल हो जाए बाई 2 से, अगर उसका यूनिट डिविजिबल हो जाए 2 से, उसका यूनिट डिजिट डिविजिबल हो जाए 2 से, तो हम लोग कह देते हैं कि आपकी पूरी की पूरी संख्या 2 से डिविजिबल है। हम लोग कह देते हैं पूरी की पूरी संख्या जो है, पूरा का पूरा जो नंबर है ये आपका 2 से डिविजिबल है। अगर आपका जो यूनिट प्लेस वाला नंबर है, जो राइट साइड से पहला नंबर है, वो अगर 2 से डिवाइड हो रहा है तो हम उसको कह देते हैं 2 से डिविजिबल है। यानी कि यहाँ से एक बात ये समझ में आती है, एक बात समझने को ये मिलती है मेरे भाई, ध्यान से देखिएगा कि अगर कोई नंबर है, एनी नंबर, कोई भी नंबर है और हमें कहना है कि ये 2 से डिवाइड है, if this is a even number, this is a even number, अगर ये इवन नंबर है तो हम कह देंगे कि ये 2 से डिविजिबल है। Any number if this is a even number then this is divisible by 2, this is divisible by 2। यानी कि अगर हमें कहना है कि कोई संख्या 2 से डिवाइड होती है तो वो संख्या आपकी सम होनी चाहिए, इवन नंबर होनी चाहिए, सम संख्या होनी चाहिए। वो आपकी क्या होनी चाहिए, सम संख्या होनी चाहिए। यानी कि किसी भी संख्या का जो यूनिट डिजिट है, किसी भी संख्या का यूनिट डिजिट जो है वो अगर 0, 2, 4, 6, 8 में से कुछ है, यूनिट डिजिट आपका 0, 2, 4, 6, 8 में से कुछ है, तो हम लोग कहते हैं कि जो नंबर है वो डिविजिबल है बाई 2 से, डिविजिबल बाई 2 से। क्लियर हुआ? क्लियर हुआ? 2 की Divisibility समझ में आई कि कोई भी संख्या का अगर यूनिट प्लेस वाला जो नंबर है वो 2 से डिवाइड हो जाता है, वो आपका इवन नंबर हो जाता है, तो हम लोग कहते हैं कि आपकी पूरी की पूरी संख्या जो है वो 2 से डिविजिबल है, 2 से विभाज्य है। ठीक है ना? ठीक है, बहुत आसान होता है 2 की Divisibility. 2 की Divisibility बस कहना ही क्या है, वह इतना कह देना है कि अगर आपका यूनिट प्लेस वाला जो अंक है, जो संख्या है, जो नंबर है, वो अगर आपका इवन है, यानी कि 2, 4, 6, 8, 0 में से कुछ है, तो आपका जो नंबर है पूरा का पूरा 2 से डिविजिबल हो जाता है। 2 के बाद हम लोग बात करेंगे Divisibility की। 2 की Divisibility के बाद करेंगे हम लोग बात 4 की Divisibility की। फिर हम लोग बात करते हैं 4 की Divisibility की। एक एक करके हम सारी की सारी Divisibility को देखेंगे, सारी की सारी विभाज्यताओं को देखेंगे एक एक करके। अब हम लोग बात करेंगे 4 की विभाज्यता की। किसकी? 4 की विभाज्यता की। 4 की विभाज्यता का नियम सुनिए मेरे प्यारे भाई, क्या होता है आपका जो 4 से विभाज्यता होती है, अगर कोई संख्या जैसे इस तरीके से है 1 3 13569424, आपकी ये संख्या है इतनी बड़ी, ठीक है। मैं बाई एग्जाम्पल ही ज़्यादा बात करूंगा, डेफिनेशन में कुछ नहीं रखा है, आपको समझ में आ गया तो डेफिनेशन है, नहीं तो फिर सब बातें हैं, ठीक है। अब मेरी बात को ध्यान से सुनिए। कोई संख्या है आपकी, ठीक है ना, कोई संख्या है आपकी, आपको बोलना है कि ये आपकी 4 से डिविजिबल है या नहीं है, 4 से विभाजित है या नहीं है। तो हम लोग देखते हैं कि इस संख्या के आखिरी के दो डिजिट, इस संख्या के जो लास्ट दो डिजिट हैं, लास्ट दो डिजिट है मेरे भाई, यानी कि आपका यूनिट प्लेस वाला और टेंस प्लेस वाला जो डिजिट है, इकाई और दहाई का जो अंक है, उससे बनी संख्या अगर आपकी डिविजिबल बाई 4 हो जाती है, अगर इससे बनी संख्या आपकी डिविजिबल बाई 4 हो जाती है तो पूरी की पूरी संख्या आपकी क्या हो जाएगी, 4 से डिविजिबल हो जाएगी। यानी कि अगर मैं यहाँ पे लिखना चाहूँ तो यहाँ पे मैं क्या लिख सकता हूँ, यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ a number is said to be divisible by 4, divisible by 4 if their last two digit number, last two digit number, last two digit number, last two digit number is divisible by 4, is divisible by 4। यदि आपका कोई भी संख्या, कोई भी नंबर हमें चेक करना है कि ये 4 से विभाजित होता है या नहीं होता है, कोई भी संख्या हमें चेक करनी है कि 4 से डिविजिबल है या नहीं है, तो उसके आखिरी के दो डिजिट, यूनिट वाला और टेंस वाला, आखिरी के दो डिजिट से बनने वाले नंबर को हम केवल चेक कर लेंगे। अगर वो 2 से डिविजिबल हो जाता है, वो आपका 2 से डिविजिबल हो जाता है, तो हम कह देते हैं कि आपका पूरा का पूरा नंबर, सॉरी वो अगर 4 से डिविजिबल हो जाता है तो हम कह देते हैं पूरा का पूरा आपका संख्या जो है वो 4 से डिवाइड है। जैसे आपके सामने एक एग्जाम्पल लाता हूँ, एग्जाम्पल रखता हूँ मैं यहाँ पे, देखिए ध्यान से, एक एग्जाम्पल है, मैं कहता हूँ एक एग्जाम्पल लीजिए, 5692835828, इतना बड़ा नंबर है। अगर आप इसको चेक करने जाएंगे तो 1 2 4 मिनट खर्च कर देंगे। अगर आप इसको चेक करने जाएंगे तो कम से कम 4 से 5 मिनट लगा देंगे अगर आप अनुभवी नहीं हैं। लेकिन अगर आपको इसको तुरंत देख के बताना है कि ये 4 से डिविजिबल है या नहीं है, तो क्या करना है, अभी अभी मैंने आपको बताया, ठीक है ना, अभी अभी मैंने आपको बताया है कि अगर आपको पता करना है कि ये 4 से डिविजिबल है या नहीं है, तो केवल और केवल आप लास्ट के दो डिजिट के पास जाइए। लास्ट के दो डिजिट से बनने वाला जो नंबर है वो आपका 28 है। कितना है? 28 है। अब देखिए ध्यान से, तो ये आपका 4 से डिविजिबल है, ये आपका डिविजिबल बाई 4 है, ये आपका डिविजिबल बाई 4 है। अगर ये संख्या आपकी डिविजिबल बाई 4 है तो इसका मतलब है कि होल संख्या जो पूरा नंबर है, number is divisible by 4, ये पूरा का पूरा जो नंबर है वो आपका डिविजिबल है बाई 4 से। बताइए क्लियर है कि नहीं क्लियर है? अगर आपका लास्ट 2 डिजिट डिविजिबल हो जाता है, विभाजित हो जाता है 4 से, तो आपका पूरा का पूरा संख्या 4 से डिविजिबल कह दिया जाता है। है ना आसान? है ना आसान? क्या कि आपको कितना भी बड़ा नंबर क्यों ना दे दिया जाए और कहा जाए कि ये 4 से विभाजित हो जाता है या नहीं हो जाता है, तो आपको बहुत ज़्यादा पचड़े में पड़ने की आवश्यकता नहीं है, आपको बहुत ज़्यादा दिक्कत में आने की ज़रूरत नहीं है। आप केवल आखिरी के 2 अंकों से बनने वाली संख्या को देख लेंगे, आप केवल आखिरी के 2 अंकों से बनने वाली संख्या को देख लेंगे, ठीक है। चलिए इतनी बात उम्मीद करते हैं क्लियर है। तो अब देखते हैं 8 की विभाज्यता क्या होती है। 2 की हो गई, 4 की हो गई, अब बात करते हैं मेरे भाई 8 की विभाज्यता क्या होती है। 8 की विभाज्यता क्या होती है, ये भी बिल्कुल सिमिलर होती है 2 4 की तरह। अभी मैं इनके बीच में एक रिलेशन भी बताऊंगा, अभी मैं इनके बीच में एक रिलेशन भी बताऊंगा। जैसे मान लीजिए आपका कोई नंबर है क्या, 4 6 8 2 3 5 9 8 4 8, इस तरीके से एक आपका बड़ा सा नंबर है। आपसे पूछा जाए कि ये 8 से डिविजिबल है या नहीं है, ये आपका 8 से विभाजित होता है या नहीं होता है। सिंपल सी बात है कि इतना बड़ा नंबर आपको दे दिया गया है और कहा गया है कि 8 से डिविजिबल है या नहीं है, यानी कि 8 इसको विभाजित करता है या नहीं करता है, ये आपको पता करना है, ये आपको पता करना है। तो मेरे भाई जैसे आपने 2 के लिए लास्ट 1 डिजिट की बात की, 4 के लिए लास्ट 2 डिजिट की बात की, तो 8 के लिए लास्ट 3 डिजिट की बात करते हैं। 8 के लिए लास्ट 3 डिजिट की बात करते हैं। लास्ट 3 डिजिट से अगर देखेंगे तो जो आपको नंबर मिलेगा वो मिलेगा 848। आप केवल इसको देखेंगे ये 4 से डिविजिबल है या नहीं है, 8 से, सॉरी, आप इसको देखेंगे 8 से डिविजिबल है या नहीं है, तो आप कहेंगे डिविजिबल बाई 8, ये आपका है डिविजिबल बाई 8, यानी कि 8 से विभाजित होता है ये। 8 एकम 8, 8 छक्के 48, 106 बार आप भाग देंगे तो ये आपका 8 से विभाजित हो जाता है, ठीक है ना, ये आपका 8 से विभाजित हो जाता है। इसका मतलब क्या है कि ये आपका कंप्लीट नंबर 8 से विभाजित हो जाएगा। तो अगर इसकी एक छोटी सी डेफिनेशन बनाना चाहें तो हम उसको लिख सकते हैं, a number is said to be divisible by 8, divisible by 8 if the number made by last three digit should be Divisible by 8, divisible by 8, यानी कि अगर आपको कोई बड़ी सी संख्या को कहना है कि 8 से विभाजित होती है या नहीं होती है, मतलब ये हुआ कि आपको बड़ी सी संख्या को देखना है कि 8 से विभाजित होती है या नहीं होता है, तो आपको सिर्फ और सिर्फ कितना करना है, आपको लास्ट के 3 डिजिट से जो संख्या बन रही है, यूनिट, टेंस और हंड्रेड, इकाई, दहाई और सैकड़ा वाले अंक से जो संख्या बन रही है उससे हम लोग चेक कर लेते हैं डायरेक्टली कि ये अगर 3 अंक वाली संख्या 8 से विभाजित है तो पूरी की पूरी संख्या हमारी 8 से विभाजित हो जाती है, ठीक है ना, ठीक है। सर अगर 8 का लास्ट का 2 नंबर 8 से डिवाइड हो तो और 3 नंबर 8 से ना हो तो होगा कि नहीं होगा? फिर नहीं होगा। 3 नंबर से बनने वाली जो संख्या है, 3 नंबर से जब बनने वाली संख्या, जैसे देखिए एग्जांपल लेता हूँ, जैसे मैं यहाँ पे एग्जांपल लेता हूँ, यहाँ से एक और एग्जांपल लेता हूँ मेरे भाई, जैसे मैं कह रहा हूँ 5 6 8 9 8 2 5 8 6 8 6, इस तरीके से है, ठीक है ना, ये इस तरीके से है, ये इस तरीके से संख्या, एक ही बड़ा सा नंबर है, आपको बताना है कि इतना बड़ा नंबर 8 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है ना, ठीक है ना। आपको बताया जाए, पूछा जाए कि ये आपका 8 से डिविजिबल है या नहीं है, तो आप क्या करेंगे सिर्फ, तो आप सिर्फ और सिर्फ इसमें देखते हैं मेरे भाई, लास्ट के जो 3 डिजिट हैं, लास्ट के 3 डिजिट से बनने वाली संख्या है 680। कितनी है? 680। अगर इसको देखो तो ये 8 से डिवाइड होती है कि नहीं होती है, तो आप देखेंगे तो ये 8 8 64 और 8 5 40, ये 85 बार अगर आप इसको भाग देंगे 8 से तो ये 680 मिल जाता है। यानी कि ये संख्या जो है वो डिविजिबल बाई 8 है, डिविजिबल बाई 8 है। ये इतनी बड़ी संख्या आपकी 8 से डिविजिबल है, ये आपकी इतनी बड़ी संख्या डिविजिबल बाई 8 है। तो इसका मतलब क्या है कि आपकी पूरी संख्या, ये आपकी पूरी की पूरी संख्या 8 से डिविजिबल हो जाती है। क्लियर है? क्लियर है? क्लियर है ना? हाँ। अब देखिए यहाँ से एक चीज़ हमें क्या समझ में आती है, अगर मैं आपको धीरे से, चुपके से, चोरी से एक बात बताऊं क्या, कि अगर मैं बात करूं दो की डिविजिबिलिटी की, यानी कि 2 की घात 1 की Divisibility की, तो हमने लास्ट 1 डिजिट की बात की थी, लास्ट 1 डिजिट, 1 डिजिट is divisible by 2, is divisible by 2। अगर हमने क्या कहा, हमने आपसे कहा कि 2 की Divisibility चेक करनी है तो उसको लिख सकते हैं 2 की घात 1 यानी कि 2 की पावर 1, तो 1 डिजिट आपका डिविजिबल होना चाहिए 2 से। अगर 4 की बात करें तो ये होता है 2 की पावर 2, तो इसका मतलब है कि लास्ट 2 डिजिट, इसका मतलब क्या है, last 2 digit, last 2 digit is divisible by 4, is divisible by 4, 4 से भाजित होने चाहिए क्या लास्ट के 2 डिजिट, क्योंकि यहाँ 4 है यहाँ 2 है। अगर बात 8 की आ जाए तो 8 का मतलब होता है 2 की घात 3, और 2 की घात 3 में आप लास्ट के 3 डिजिट की बात करेंगे, लास्ट के 3 डिजिट। और ये डिविजिबल किससे है, ये हर बार चेंज हो रहा है। जो संख्या आपकी मेन संख्या होगी जिससे Divisibility मेन चेक कर रहे हैं वही आपको 3 अंक 2 अंक 1 अंक सबको वही डिवाइड करेगा, ठीक है ना, सबको वही डिवाइड करेगा। जैसे मैं बात करूँ 16 की, 16 को आप लिख सकते हैं 2 की पावर 4, 2 टू the power 4, तो ये आपका क्या हो जाता है, ध्यान से देखिए, यहाँ पे कहेंगे लास्ट 4 डिजिट, क्या कहेंगे, last 4 digit, last 4 digit is divisible by, is divisible by, last 4 digit is divisible by 16। इस तरीके से चलता रहेगा। आपको 2 की पावर में अगर उसको ब्रेक कर ले जाते हैं तो उसकी Divisibility आप बहुत आसानी से निकाल सकते हैं, ठीक है। सर आप मैथ बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, मुझे मेंसुरेशन में कुछ चीज़ नहीं समझ आया था, बट आपका लेक्चर देखने के बाद आ गया है। चलिए बहुत अच्छी बात है, मेरा पढ़ाना सार्थक हो जाता है अगर आप लोगों को समझ में आ जाता है, ठीक है ना। एग्जाम में क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा आयुष, आयुष क्वेश्चन ये भी आता है डिविजिबल है या नहीं है, तो सिर्फ आप Divisibility चेक कर लेंगे। और अगर आपको कहीं डिवाइड करना पड़ रहा है किसी क्वेश्चन के अंदर तो वहां पे केवल चेक करके हम अपना आगे क्वेश्चन करेंगे, है ना। ये क्वेश्चन पे डिपेंड करता है, ठीक है। वो भयंकर रूप से गायब हो जाते हैं कभी कभी, वो भयंकर रूप से गायब हो जाते हैं, ये होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो हमने देखा 2, 4, 6, 8, 16, 32, 64, 128 तक की Divisibility. अब आप कहेंगे सर ये कब देख लिया, अरे मैंने अभी जो 3-4 लाइन लिखी थी ना उसमें सब समा गया। अब बात करते सीधा 3 की Divisibility की। अब बात करते 3 की Divisibility की। ये 3 का Divisibility का रूल क्या होता है, ये भी बड़ा आसान है, ये बहुत आसान चीज़ है। क्या कि अगर मुझे चेक करना है 3 की Divisibility, 3 की विभाज्यता चेक करनी है किसी संख्या के अंदर, तो हम लोग क्या करेंगे, जैसे आपका कोई नंबर है 3 4 6 9 8 2 1, ठीक है ना, 2 1, ये आपका एक नंबर है और आपको पता करना है, ये आपको पता करना है कि ये 3 से डिविजिबल है या नहीं है। आपको पता करना है ये 3 से डिविजिबल है या नहीं है। तो कैसे डिविजिबल होगा बताइए, कैसे चेक करेंगे?
बहुत बहुत धन्यवाद सब लोग का, बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ बिल्कुल, अगर हम इसके सारे नंबर, सारे डिजिट्स को ऐड कर दें, यानी कि 3 + 4 + 6 + 9 + 8 + 2 + 1, देखो ये क्या आएगा, 3 4 7, 7 6 13, 13 9 22, 30, 32, 33, ये आया 33। 33 को चेक करेंगे डिविजिबल है 3 से या नहीं है, ये डिविजिबल है 3 से या नहीं है, तो ये डिविजिबल है, डिविजिबल बाई 3, ये आपका 3 से डिविजिबल है 33। अगर 33 3 से डिविजिबल है, 33 कैसे आता है, इन सब नंबर को एक एक करके ऐड करते हैं तो हमें 33 मिलता है, और 33 आपका 3 से डिविजिबल है 11 बार। आप 11 के टेबल में देखिए 3 नंबर पे आता है 33, तो ये 11 बार डिविजिबल है, यानी कि ये संख्या आपकी डिविजिबल बाई 3 हो जाएगी, ये संख्या आपकी डिविजिबल बाई 3 हो जाएगी, डिविजिबल बाई 3 हो जाएगी। क्लियर है, ये संख्या आपकी डिविजिबल बाई 3 हो जाएगी। हाँ, सारे नंबर्स को ऐड करेंगे और उनका सम अगर 3 से डिवाइड हो जाता है, 3 से डिवाइड हो जाता है, तो आप क्या करेंगे, सिंपली आप उसको 3 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। अगर वो डिवाइड है तो वो डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है ना। 32 आ रहा है, देखता हूँ, 4 3 7 7 6 13, 13 9 कितना होता है 21, 21 और 8 कितना होता है 29, 29 30 31 32 नहीं आ रहा है, देखो ये 23 आ रहा है। देखो तुम लोग पता नहीं कहाँ निगाह रहती है, बोर्ड पे निगाह रखा करो, बोर्ड पे निगाह रखा करो। 33 आ रहा है और डिविजिबल है 3 से, ठीक है ना, ठीक है, ठीक है। नहीं वो एक ही था, हम दो कर दिए हैं, गलती आपकी नहीं है, हम उसको दो अभी किए, वो एक ही था, तुम सही देखे थे भाई। सर 6 के प्रथम 18 गुणजों का योग कितना होगा, ये मैं तब बताऊंगा जब आपको सीरीज पढ़ाऊंगा। समय से पहले, वक्त से पहले किस्मत से ज़्यादा कुछ नहीं मिलता है, तो वक्त आने दो, वक्त आने पर बता देंगे तुझे ए आसमां, हम अभी से क्या बताएं क्या हमारे दिल में है। चलिए अगला एग्जाम्पल से देखते हैं। अगले एग्जाम्पल की संख्या है आपकी 3 4 9 8 6 2 8 5। बताइए ये 3 से डिविजिबल है या नहीं है, फटाफट आंसर करिए, 3 से डिविजिबल है या नहीं है, फटाफट आंसर करिए, ये 3 से डिविजिबल है या नहीं है, बताइए। एक कैसे होगा, एक नहीं होगा। मैंने इसको, अच्छा मैंने इसको काफ़ी बार जोड़ा, देखो फिर से जोड़ लेता हूँ, फिर से जोड़ लेता हूँ। 4 और 3 या 6 4 10 3 13, 13 और 9 कितना होता है? 13 और 9 होता है 21, 21, 21 और 8 होता है 29, 29, 30, 31, 32, 33। सही लिखा है अब सही है भाई। मेरी syllabus बहुत पीछे है, ये किसने तुम्हें बताया यार, ये तुम्हें कौन बता गया? अच्छा डिविजिबल है, चलिए देखते हैं, देखते हैं। बिल्कुल बिल्कुल आप लोगों ने बिल्कुल सही आंसर किया अगर सब लोग कर रहे हैं। अब इतना तो मैं मान सकता हूं कि आपको इतना समझ में आता है, ठीक है ना, ठीक है ना। अब देखिए 4 और 3 7, 7 और 9 होता है 16, 16 और 8 होता है 24, 24 6 30, 30 2 32, 32 8 40, 5 45, इसका सम आएगा 45, 45, 45 15 बार भाग देंगे तो ये 3 से डिवाइड हो जाएगा, यानी कि इसका जो सम है वो 3 से डिविजिबल है। अगर इसका सम 3 से डिविजिबल होता है तो आपका पूरी की पूरी संख्या जो है, पूरा का पूरा नंबर जो है is divisible by 3 हो जाएगा। ओके है, डन है, बताइए, is divisible by 3, is divisible by 3, okay है, क्लियर है, बताइए ये बात इतनी क्लियर है, इतनी बात क्लियर है कि नहीं? नहीं अनुराग, कंपेयर करिए, आप करते रहिए, आप तो कंपेयर करिए भाई। चलिए आगे बढ़ा जाए। आगे 3 की Divisibility के बाद हम बात करेंगे 9 की Divisibility, ठीक है ना। 3 की Divisibility के बाद हम लोग बात करेंगे 9 की विभाज्यता की। मेरे भाई 9 की जो विभाज्यता है, जो 9 की विभाज्यता है ये बहुत ही बड़ी विभाज्यता है, ठीक है। 9 की विभाज्यता यानी कि हम लोग इसी को डिजिटल सम भी कहते हैं। याद आया कुछ? याद आया कुछ? मेरी वीडियो एक ऊपर आप लोगों ने देखी होगी डिजिटल सम की, ये वही डिजिटल सम है, ये 9 की विभाज्यता वाला ही डिजिटल सम है। डिजिटल सम की वीडियो सभी लोगों ने देखी है ना। फर्स्ट वाले का 34 होगा यार, क्या तुम लोग बार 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 एक ही बात कह रहे हो, सब लोग तो देख लेते हैं, क्यों? देखो देखो तुम लोग यार क्या कर क्या रहे हो। देखो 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 देखो, ये देखने वाली चीज है। 3 4 6 9 8 2 2, ठीक है ना। देखो 2 और 2 4 होता है, 4 और 8 12 होता है, ठीक है ना। 12 और 6 18 होता है, 18 4 22 होता है, 22 3 25 होता है, और 25 और 9 कितना होता है, 25 और 9 34 होता है। 34 होता है तो इसको 1 कर लेंगे, 34 होता है तो इसको 1 कर लेंगे। अब बार बार मत बदलवाना, नहीं तो मार खा जाओगे। बार बार मत बदलवाना, नहीं तो अब मैं पीट दूंगा। एक बार पहले मैंने सही लिखा था, किसी ने उसको बदलवा दिया, ठीक है ना, किसी ने उसको बदलवा दिया, मैंने बदल दिया और तुमने फिर बदलवा दिया। हाँ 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 उमर, आपकी बात सही है, लेकिन इतना बड़ा क्यों करें हम। देखिए इसमें भी आपका वही होता है क्या मेरे भाई कि अगर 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 sum of all digit, sum of all digit, sum of all digits of a number is divisible by 9, is divisible by 9, then the number is also divisible by 9, is also divisible by 9। मतलब समझ में आया कि अगर आपको किसी नंबर के सारे के सारे डिजिट का सम, किसी नंबर के सारे के सारे डिजिट का सम आपका क्या हो जाएगा, सारे के सारे डिजिट का सम आपका अगर 9 से कट जाता है, 9 से विभाजित हो जाता है, तो आपका क्या विभाजित हो जाएगा, पूरा का पूरा नंबर 9 से डिविजिबल हो जाएगा, ठीक है ना। हाँ, when the sum of the all number is divisible by 9 then the actual number is also divisible by 9। बिल्कुल 3 की तरह चलता है, ठीक है। क्लियर है, क्लियर है। अब देखिए यहाँ पे, जैसे मैं यहाँ पे एक एग्जाम्पल लिखता हूँ, जैसे मैं इसको एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं हम लोग। एग्जाम्पल ये है, एग्जाम्पल लिखता हूँ 813627549। बताइए ये 9 से डिविजिबल है या नहीं है, बताइए 9 से डिविजिबल है या नहीं है, बताइए ये 9 से डिविजिबल है या नहीं है। आपको क्या करना है, सारे के सारे नंबर्स को ऐड करना है। जो ऐड करने के बाद नंबर आएगा, अगर वो 9 से कट जाता है, 9 से डिविजिबल हो जाता है, तो आपका नंबर कहा जाएगा is divisible by 9, कहा जाएगा is divisible by 9। हाँ, सेम रूल होता है, जैसे 2, 4 और 8 का भी तो लगभग सेम ही रूल था ना, वैसे 3, 3 की पावर और 27 इसका भी लगभग सेम ही रूल होता है, ठीक है ना। क्लियर है।
हाँ बिल्कुल है, बिल्कुल है, बिल्कुल है। देखिए देखिए, अगर इसको जोड़ते हैं तो आप कहेंगे 8 और 1 9, 6 और 3 9, 7 और 2 9, 5 और 4 9 और 9, इन सबको फिर जोड़ दीजिए तो ये आ जाएगा 9 25 45, और 45 9 से कट जाता है तो आपका ये डिविजिबल बाई 9 हो जाएगा। ये आपका डिविजिबल बाई 9 हो जाएगा मेरे भाई। This is divisible by 9, clear है, डिविजिबल बाई 9। अब देखिए, अब होगा क्या मेरे भाई कि कभी कभी क्वेश्चन के डिजिट थोड़े से बड़े आ जाएंगे। जैसे मैं कहूँ एग्जाम्पल, एक और देखिए, एक और एग्जाम्पल लेते हैं। मैंने कहा आपसे 8 2 8 9 7 6 8 2 8 9, इस तरीके से कोई नंबर है और आपको देखना है, आपको चेक करना है कि ये नंबर 9 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है ना, आपका ये नंबर 9 से डिविजिबल है या नहीं है। तो कैसे करेंगे इसको मैं अब दूसरे अप्रोच से बताता हूँ। पहले तो आप इतना बताइए कि ये डिविजिबल है या नहीं है। पहले तो आप इतना बताइए डिविजिबल है या नहीं है, बताइए। सच्ची आप प्ले लिस्ट में जाइएगा और उसमें चौथी नंबर वीडियो देखिएगा, मिल जाएगी। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट होता है। सब बताऊंगा आयुष, सब बताऊंगा, बस आप इत्मीनान से जुड़ते रहिए। नहीं है, चलिए देखते हैं। आपने पहले कहा होगा सर 8 और 2 10 और 8 18, 18 9 27, 27 4 34, 34 6 40 8 48 2 50, 50 8 58, 58 9 होता है 67। आपने कहा सर इसका सम आ रहा है 67 और 67 9 से डिविजिबल है नहीं। अगर 67 9 से डिविजिबल नहीं है तो not divisible by 9, not divisible by 9 हो जाएगा। यही ना सोचा होगा आपने, सब लोगों ने यही सोचा होगा, 67 ही आ रहा होगा सबका। बताइए एक बार, सबका 67 ही आ रहा होगा? नहीं होगा। अंशु, अंशु जो बताया जा रहा है उस पर ध्यान दो बेटा, फालतू का दिमाग मत लगाओ, नहीं होगा वो डिविजिबल नहीं होगा अगर लास्ट के 2 डिजिट हो जाएंगे, ठीक है ना। अब देखिए यहाँ पे एक तरीका तो ये होता है, एक तरीका ये होता है कि हम ऐसे कर सकते हैं, 8 और 2 10, 10 आते ही यहीं पे हम 9 से डिवाइड कर देंगे, मिलेगा 1, 1 और 8 9, खत्म। 9 तक हमारा रिमाइंडर 0 हो चुका है, ये 9 अपने आप खत्म। 7 6 कितना होता है 13, 13 8 कितना होता है, 13 8 होता है आपका 21, 21 में अगर हम 9 दूनी 18, 2 बचेगा यहाँ तक। अब रिमाइंडर बचा 2, यहाँ पे 2 और 2 और 2 4, 4 और 8 12, 12 में रिमाइंडर बचेगा 3 और 3 9 3 12, फिर से बचेगा रिमाइंडर 3।
हो सकता है थोड़ा बहुत एरर हो गया हो, फिर से देखते हैं। 8 और 2 10, 10 में अगर 9 से हम डिवाइड करेंगे रिमाइंडर 1 बचेगा, 1 और 8 9, 0 रिमाइंडर, 9 अपने आप में कट रहा है। 7 6 13, 13 में अगर रिमाइंडर देखेंगे तो 4 बचेगा, 8 4 12, 12 में रिमाइंडर देखेंगे तो 3 बचेगा, 3 2 5, 8 5 13, 13 में रिमाइंडर देखेंगे 6 बचेगा, 13 में रिमाइंडर देखेंगे तो कितना बचेगा, 4 बचेगा, 49, 49 में रिमाइंडर 4 बचेगा। आपका रिमाइंडर 4 बच रहा है, आपका रिमाइंडर 4 बच रहा है, यानी कि डिविजिबल नहीं है। रिमाइंडर 0 होना चाहिए था, रिमाइंडर आपका 0 होना चाहिए था। ऐसे भी चेक कर सकते हैं। ये जो एक एक डिजिट चेक करने का है ना, ये तो हर किसी की Divisibility में यूज हो सकता है, 3 की Divisibility में भी यूज हो सकता है, ठीक है ना। ये हर किसी की Divisibility में यूज कर सकते हैं आप, एक एक करके रिमाइंडर निकाल के, ठीक है ना। समझ में आया कि नहीं आया? 4 आ रहा है रिमाइंडर, बिल्कुल रिमाइंडर 4 आ रहा है, 6 में आ रहा है। क्या बोल रहे हैं अंशिका? 6 में आ रहा है, 6 में मतलब 6 में आ रहा है, मैं आपकी बात को समझ नहीं पाया। चलिए देखिए एक क्वेश्चन और देखते हैं, एक क्वेश्चन और इसमें देखते हैं। 9 की Divisibility से ही क्वेश्चन ज़्यादातर आ जाता है, तो ये इंपॉर्टेंट है। जैसे मैं अगला एक क्वेश्चन आपके सामने लिखता हूँ, कह रहा हूँ 8 2 7 3 5 4 5 3 6 2, इसको चेक करना है ये 9 से डिविजिबल है या नहीं है। आपको इसको चेक करना है ये 9 से डिविजिबल है या नहीं है। आपको इसको चेक करना है ये 9 से डिविजिबल है या नहीं है। रिमाइंडर देख लीजिए, नहीं आएगा 6 बेटा, रिमाइंडर 4 आएगा, आप चेक कर लीजिएगा, ठीक है। 6 रिमाइंडर क्यों हो रहा है? 4 होगा ना, 67 है ना सम, तो 7 नंबर 63, 63 4 67, तो 4 रिमाइंडर आएगा। देख लें क्या फिर से, 67 आ रहा है ना सम। देखिए 8 और 2 10, रिमाइंडर 1, 1 और 8 9, 9 खत्म, 7 और 6 कितना होता है 13, 13 में रिमाइंडर बचेगा कितना, 9 4 13, 4, 8 4 12, 12 में रिमाइंडर कितना बच रहा है 3, 3 2 5, 5 8 13, 13 में रिमाइंडर बच रहा है 4, 4 और 9 हो जाएगा 13, 13 में रिमाइंडर कितना बचेगा, 4 ही तो बचेगा, 9 4 13, 4 बचेगा।
अच्छा ये डिविजिबल है लास्ट वाला, ये डिविजिबल है, देखते हैं, चलिए देखते हैं इसको। आपने कहा 8 और 2 10, एक रिमाइंडर बचा, 1 और 7 8, 8 और 3 11, 11 में रिमाइंडर बचा 2, 2 और 5 7 4 11, फिर बचा 2, 2 और 5 7, 7 3 10, रिमाइंडर बचा 1, 1 6 हो जाएगा आपका, 7 2 हो जाएगा 9, 9 का रिमाइंडर बचा 0, रिमाइंडर आ गया 0, 0 रिमाइंडर आ गया, यानी कि 9 से डिविजिबल है। 0 रिमाइंडर आ गया यानी कि 9 से डिविजिबल है। नहीं तो जोड़ के कर लीजिए, 8 और 2 10 7 17 3 20 5 25 4 29 5 34 3 37 6 43 और 2 45, 45, 45 को 9 से डिवाइड करेंगे तो ये 9 से डिवाइड हो जाएगा। 45 को 9 से डिवाइड करेंगे तो ये डिवाइड हो जाएगा और आपकी Divisibility रूल के हिसाब से ये पूरा का पूरा संख्या डिविजिबल हो जाएगा 9 से। तो बात समझ में आई 9 की Divisibility तक की। अब 9 की Divisibility हो गई है तो बात करते हैं 5 की Divisibility की। तो 5 की Divisibility में वैसे कुछ होता नहीं है, बहुत आसान सी चीज है। 5 की जो Divisibility है ये बहुत आसान सी चीज है। क्या कहता है कि अगर किसी भी नंबर का लास्ट डिजिट, ये लास्ट डिजिट पे ये भी काम करता है, अगर किसी भी बड़ी सी बड़ी पहाड़ जैसी संख्या का लास्ट डिजिट 0 है या 5 है, अगर किसी भी संख्या का लास्ट डिजिट 0 है या 5 है तो वो संख्या आपकी 5 से डिविजिबल हो जाती है। तो संख्या आपकी 5 से डिविजिबल हो जाती है। बात समझ में आई? कोई संख्या का लास्ट डिजिट या तो 0 है या 5 है तो वो आपकी पूरी की पूरी संख्या 5 से डिविजिबल हो जाएगी, 5 से डिविजिबल हो जाएगी। ये बच्चों वाली बात है, बिल्कुल मैं मानता हूं आपकी बात को। जैसे मैं एक एग्जाम्पल के तौर पे एक ही एग्जाम्पल दूंगा या दो दे देता हूं, 5 4 9 4 9 8 5 4 5, ये 5 से डिविजिबल है, इसको देखा केवल ये 5 है, डिविजिबल है। दूसरा एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, मैं कह रहा हूँ 1 0 5 9 8 10, ये अगर मैं लिख देता हूँ, लास्ट का डिजिट देखा 0 है, डिविजिबल है, बात खत्म। इसमें और ज़्यादा काम नहीं करेंगे, इसमें और ज़्यादा काम अब नहीं करेंगे, इतनी तो बात आपकी खत्म हो गई। बताइए हो गई कि नहीं हो गई, हो गई या नहीं हुई, बताइए बताइए, इतनी बात खत्म हो गई या नहीं हुई? अब 5 की Divisibility में मुझे नहीं लगता ज़्यादा बताने का है कुछ। Divisibility आप बताते हैं 10 की, 10 की Divisibility में भी कुछ नहीं है मेरे भाई। 10 5 से भी ज़्यादा आसान है, 10 जो है वो 5 से भी ज़्यादा आसान है। 10 की Divisibility में क्या होता है, सीधा लास्ट डिजिट 0 हो केवल, लास्ट डिजिट अगर 0 है तभी वो 10 से डिवाइड होगा। अगर लास्ट डिजिट आपका 0 है तभी वो 10 से डिवाइड होगा, अदरवाइज वो 10 से डिवाइड नहीं होगा। सीधी सी बात है, अगर आपका लास्ट डिजिट 0 है तो वो नंबर आपका 10 से डिवाइड हो जाएगा, अन्यथा वो नंबर 10 से डिवाइड नहीं होगा।
मतलब क्या हुआ, जैसे मैं एग्जाम्पल की बात करता हूं तो मैं करता हूं 5 7 6 0 7 8 9 1 0 7 8 6 3 5 0, ये सारे के सारे 10 से डिवाइड हैं क्योंकि आखिरी डिजिट 0 है। बस आसान सा, ये तो बच्चा बच्चा जानता है, हर मोहल्ले के बच्चे बच्चे को ये तो पता है कि सर लास्ट का डिजिट अगर 0 होता है तो वो नंबर हमारा 10 से डिविजिबल होता है। ये तो सबको पता है, ये तो सबको पता है, जो कभी मैथ पढ़ा भी नहीं है ना उसको भी पता है। तो इसमें तो कुछ बात है नहीं, तो इसमें और ज़्यादा समय दूंगा नहीं। अब आती है सबसे अहम, सबसे इंपॉर्टेंट Divisibility आपकी 7 की Divisibility, या पहले चलिए 6 की Divisibility की बात कर लेते हैं। 6 बच गया है। 6 की Divisibility का कोई नया रूल नहीं है, सीधा a number which is divisible by 2 and 3 both, 2 and 3 both। जो नंबर आपका 2 और 3 दोनों से डिविजिबल होगा, जो नंबर आपका 2 और 3 दोनों से डिविजिबल होगा वो सीधा का सीधा आपका क्या हो जाएगा, 6 से डिविजिबल हो जाएगा। जैसे आपके सामने मैं एक संख्या लिखता हूं, क्या संख्या है आपकी, जैसे एग्जाम्पल के तौर पे समझते हैं, एक नंबर है 2 4 6 8 5 2। अब देखिए ये 2 से डिविजिबल है क्योंकि आखिरी डिजिट जो है वो 2 से डिवाइड हो रहा है। अब देखिए 3 से है क्या, 4 2 6 6 12 8 20 5 25 और 2 27, ये 3 से भी डिवाइड है तो ये आपका 6 से डिविजिबल है, is divisible by 6। बात समझ में आई? और क्वेश्चन करने की जरूरत है क्या, बताइए? इतनी बात समझ में आई कि और क्वेश्चन करूं इसमें? अगर देखा हमने कि लास्ट डिजिट 2 है तो 2 से डिवाइड हो गया, फिर ये फिर 3 से डिवाइड करने के लिए सारे अंकों का हमने योग किया, सारी संख्याओं को हमने एक दूसरे से जोड़ दिया तो वो 3 का मल्टीप्लायर ही आ गया। ठीक है, तो ये आपका पूरा का पूरा 6 से डिवाइड हो गया। चलिए, आपका कहना है सर CHS का बैच कब ला रहे हैं क्लास 9th के लिए? बहुत जल्दी, बहुत जल्दी, तैयारियां पूरी हो चुकी है, ढोल नगाड़े सब तैयार हैं, घोड़े सब सजे हुए हैं, बस निकलने की देर है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बात करते हैं आपके 7 की Divisibility की। अब बात करते हैं 7 की Divisibility की। देखिए क्या होता है 7 की Divisibility, ध्यान से देखिएगा, यहाँ थोड़ा समझ लीजिएगा। 7 की और 11 की Divisibility इंपॉर्टेंट होती है। बात करते हैं Divisibility ऑफ 7, ठीक है ना। बात करते हैं 7 की Divisibility की। तो 7 की Divisibility क्या होती है, ध्यान से देखिएगा। जैसे आपके पास कोई नंबर है, कितना आपका कोई नंबर है, मैं पहले एक नंबर डिविजिबल वाला ले लेता हूं। मैं एक ये वाले क्वेश्चन मोबाइल की हेल्प से ज़्यादा करना पसंद करता हूं। मैं कोई भी रेंडमली अपना कैलकुलेटर निकाला, मैंने इसमें 7 लिखा, गुणा लगाया और अंदर सटा के कुछ नंबर डायल कर दिए। नंबर आया मेरे सामने मेरे भाई क्या, 32 32 14 106, ये संख्या हमें मिली। अब ये मुझे तो पता है 7 से डिवाइड है क्योंकि मैंने ही कैलकुलेटर में करी है, ठीक है ना, मैंने इसको कैलकुलेटर से किया है तो ये 7 से तो डिवाइड है, लेकिन कैसे हम लोग चेक करेंगे, ध्यान से देखिएगा। बहुत अच्छी बात कहेंगे हम यहाँ पे, आपको एक बार में समझ में नहीं आएगी, इतनी अच्छी बात कहेंगे कि एक बार में आपको समझ नहीं आएगी, काफ़ी बच्चे उसको एक बार में भी समझ लेंगे। सर जी क्लास 10th में हूँ मैं, मैथ मजबूत कर दिया आपने सर, बहुत मज़ा का आता है। बहुत बढ़िया, 10th में हैं आप, बहुत बढ़िया उमर, काबिल तारीफ। उमर ने कहा है कि ये जो लास्ट डिजिट है इसका 2 गुना करिए, आता है 12, 12 को बचे हुए नंबर से घटा दीजिए। क्या किया, जो बड़ा सा नंबर है उसका लास्ट डिजिट का 2 गुना बचे हुए नंबर से घटा दीजिए, तो आपका आएगा 10 में से 2 गया 8, ये आया आपका 10 में से 1 गया कितना, 10 में से 1 गया 9, ठीक है ना, 10 में से 1 गया 9, 3 1 2 3। अगर ये नंबर 7 से डिविजिबल है तो ये नंबर 7 से डिविजिबल होगा। लेकिन आपने कहा सर अगर इसको ही हम चेक कर लेते तो हम इसको नहीं कर पाएंगे क्या? जब हम इस नंबर को ही Divisibility चेक कर लेंगे तो इसको भी कर लेंगे, ये कौन सी बड़ी आफत है, एक ही जो डिजिट आपने कम कर दिया। तो मैंने कहा नहीं, हम 7 की Divisibility भी इसमें उसी रूल से फिर चेक करेंगे जिसमें जैसे यहां किया। आपका आखिरी डिजिट है 8, 8 का गुणा 2 करिए 16 आएगा, बचे हुए वाले में से घटा दीजिए, 9 में 6 आएगा 3, 2 1 2 3। इसको अगर ये आपका 7 से डिवाइड हो जाएगा तो ये भी हो जाएगा, तो ये भी हो जाएगा। इसको कैसे चेक करेंगे, लास्ट डिजिट है 3, 3 को 2 करेंगे हो जाएगा 6, 6 को यहां से घटाएंगे तो आएगा 0 6 2 3, 3206 आ गया मेरे भाई। 3206 अगर 6 से डिवाइड हो जाएगा तो हम कहेंगे कि पूरा का पूरा नंबर आपका डिवाइड है। तो आपने कहा सर 6 का गुणा 2 तो ये आएगा 12, 12 को यहाँ घटाएंगे तो ये आपका आ जाएगा 8, ये आपका कितना आ जाएगा 8 आ जाएगा, और यहाँ पे बचेगा 0, ये 108, यहाँ पे लास्ट डिजिट 8 गुणा 2 करेंगे 16, यहाँ से 16 घटाएंगे तो आपका आ जाएगा 2 और ये आ जाएगा 92। क्या 92 6 से कटता है? बिल्कुल कटता है। 92 जो है वो 6 से कटता है, नहीं तो इसका भी लास्ट डिजिट है 2, इसका 4 बचेगा, 9 में से 4 जाएगा कितना, ये तो नेगेटिव में चला जाएगा, फिर यहीं रुक जाइए। 92 6 से कटता है, 92 जो है वो 6 से कट जाता है, 6 एकम 6, नहीं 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 कुछ गड़बड़ हुआ है, 7 का देख रहे हैं ना, हाँ 92 7 से कटेगा, 7 एकम 7, कुछ गड़बड़ कर दिया मैं सर जी, ऑल नंबर 2 का मल्टीप्लाई करना होगा, thank you centre वाला, कहीं गड़बड़ कर दिया हूँ, फिर से देखना पड़ेगा मुझे। मैंने कहा इसका डबल किया, 12 आया, 12 घटाया इसमें से, तो आपका यहाँ से 8 आया, ये 1 आया, 9 आया, 3 1 2 3, ठीक है। 8 का 16, 9 में से 6 गया 3, 3 में से गया 2, 3 2 1, ठीक है। 3 का 6, यहाँ से 12 में से 6 गया 0, 0 3206 आ गया, ठीक है। यहाँ पे इसका डबल किया 12, तो ये आ गया आपका कितना 208, 308 आएगा ना, 308, ये गलती कर दिए थे, 308, 308 में से 16 जाएगा तो आपका 8 में से 6 गया 2 और ये आ जाएगा कितना 29 आ जाएगा क्या, 8 में से 6 गया 2 और 30 में से 1 जाएगा 29 आ जाएगा क्या। तो ये डिविजिबल नहीं है क्या, ये नंबर डिविजिबल नहीं है क्या। 308 हो गया, 308 में 8 का हो गया 16, 16 यहाँ से घटेगा, अगर 16 यहाँ से घटेगा तो 8 में से 6 गया 2, 9 में से 10 में से 1 गया 9, ये अच्छा 292 आएगा, 292। अगर ये 292 में 2 का देखें तो 4 4 4 इसका 8 दूनी 16 बचे हुए में से घटाना होता है, सॉरी मैं गलती खुद ही कर रहा हूँ, 8 दूनी 16 बचे हुए में से घटाना होता है, तो 16 इसमें से जाएगा, आ जाए 14, 14 7 से कटता है, 14 7 से कटता है, तो ये नंबर 7 से डिविजिबल हो जाएगा। मैंने बोला था ना एक बार में समझ नहीं आएगा, मैंने बोला था ना एक बार में समझ में नहीं आएगा, और वही बात हुई भी होगी। कितने लोग समझ गए हैं, कितने लोग समझ गए हैं बताइए, कितने लोग समझ चुके हैं? हाँ ये डिविजिबल तो है, हाँ 30 में से 16 घटाएंगे कहाँ पे, बिल्कुल बिल्कुल लास्ट डिजिट, ये इसके नीचे नहीं आता है, ये इसके नीचे कुछ नहीं आया था, इसके नीचे कुछ नहीं, इसके नीचे कुछ नहीं, इसके रिमेनिंग बचे हुए में से घटाते हैं, बचे हुए में से घटाते हैं। एक ट्रिक और है, लेकिन वो ट्रिक नहीं है ना, देखिए फिर ट्रिक नहीं बचेगी, मेहनत पूरी लग जाएगी, मेहनत पूरी लग जाएगी ना। सबसे अच्छा मेथड तो यही है, ये तो मेरा एक टाइप है बताने का, जबकि सही नजर में ट्रिक तो कुछ ही डिविजिबिलिटी में होती है, किसी टीचर के पास कोई ट्रिक नहीं है इसके अलावा। देखिए नहीं तो हम सीधा कैसे करेंगे ना, अगर हमें लिखना था 32 14 106, तो हम तो सीधा ऐसे 7 लिखेंगे, 7 चौके 28 बचा 4 41 हुआ, 7 पंचे 35 बचा 6 64 हुआ, 7 निम 63 बचा 1 11 हुआ, 7 एकम 7 और बचा 40 तो हुआ आपका कितना 35, 7 अट्ठे 56, कट गया, खत्म, कट गया। ये तो एक नियम है ही, हम डायरेक्ट कर लेंगे। 7 की Divisibility तो हम डायरेक्ट भी देख लेंगे, 7 की Divisibility तो हम डायरेक्ट देख लेंगे। क्लियर है?
हाँ तो नॉर्मल है और ये आपका एक मेथड हो गया। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन लेते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल और चेक करेंगे फिर आगे बढ़ जाएंगे। एग्जाम्पल नंबर नेक्स्ट देखिए। देखिए अगला मैं फिर मोबाइल उठाता हूँ, साथ में अभी डिजिट कुछ और लिए थे, अब कुछ और ले लेता हूँ। देखिए थोड़ा छोटा लेता हूँ, थोड़ा छोटा लूंगा इस बार। जैसे 4 6 1 9 0 9, इसको हमें चेक करना है ये 7 से डिविजिबल है या नहीं है। इसको हमें चेक करना है ये 7 से डिविजिबल है या नहीं है, ठीक है ना। हमें इसको चेक करना है 7 से डिविजिबल है या नहीं है। सर यस सर, पहले वाला कुछ ज़्यादा ही लंबा है। देखिए 9 का डबल होता है 18, इसमें से घटाया तो कितना आया, ये आया आपका 10 में से 8 गया 2, 8 में से 1 गया 7, 1 6 4, 2 का 2 गुना 4 बचा 3, 3 तो आपका ये कितना बचा, 7 में से 4 गया 3, 1 6 4, 3 का होता है 6, तो 11 में से 6 गया आपका बचा 5, 5 4, ठीक है ना। अब 5 का होता है 10, ये 35 आया, 35 7 से कट जाता है तो ये नंबर 7 का डिविजिबल है। और मैथ वाले बच्चों के लिए Divisibility रूल तो इससे बेहतर कुछ हो ही नहीं सकता जो मैंने अलग बताया है। जो मैथ के हैं उनके लिए तो डिविजिबिलिटी या जिनका समझ में आता है, जिनको डिवाइड करना, तो वो तो पट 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 कर दोगे, 10 सेकंड में वो भी हो गया था। आपने खुद देखा कि मैंने इसको कितनी देर में कर दिया था, 10 सेकंड लगे थे मुश्किल से। तो क्यों इसके इस वाले मेथड में आएंगे। क्लियर है? क्लियर है? चलिए, 12th में मैथ था तो आप उसको न्यूमेरिकल एबिलिटी को पटक पटक के मारेंगे, मुझे पता है। ठीक है, ठीक है। चलिए चलिए, ह्यूमैनिटीज वालों के लिए ये ट्रिक है, आप इसको फॉलो करेंगे आ जाएगा। अब आता है 11 की डिविजिबिलिटी। 11 की डिविजिबिलिटी ध्यान से देखिएगा, 11 की डिविजिबिलिटी क्या होती है ध्यान से देखिएगा।
समझ में एक बार में आ जाएगा ये वाला। देखिए जैसे मैं यहाँ पे कोई संख्या लेता हूं जो 11 का मल्टीप्लायर हो, आपने कहा कि सर 308, 308, ठीक है ना, 308 ये 11 का होता है, 11 दूनी 22, 8 बचेगा, 11 8 88। हम लोग कैसे चेक करेंगे, हमें ह्यूमैनिटीज वाले, हमें नहीं आता है मैथ, हमें लगता है डर, ठीक है ना, हमें लगता है डर, तो हम आपको बताएंगे, ठीक है ना, हम आपको बताएंगे। अरे आप पटकेंगे नहीं तो कम से कम एक चमाट तो मार ही लेंगे ना, हम है ना, हम आपको सिखा रहे हैं तो एक चमाट लायक तो बता ही देंगे, ठीक है ना। रख के देना एक घंटा। यहाँ अंशिका के 11 1 नंबर को, 3 नंबर को, 2 नंबर को ऐड वेड में नहीं करवाऊंगा अंशिका जी, ऐड नहीं करवाऊंगा मैं, पूरा इंटीग्रेशन एंड डिफरेंशिएशन आता है एक टाइप। अच्छा चलिए अच्छी बात है। देखिए जैसे 308 है, ध्यान से सुनिए, आपको चेक करना है कि 308 11 से डिविजिबल है या नहीं है। आप ऐसे पेयरिंग करिए दो दो डिजिट की, 0 और 8 और 3 तो एक ही डिजिट है तो छोड़ दीजिए, ठीक है ना। आप दो दो डिजिट की पेयरिंग करिए, अगर और होते तो दो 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 करके करते और लास्ट में या तो एक बचेगा या दो बचेंगे, तो जब दो होगा तो वो पेयरिंग में ले लिया जाएगा और अगर एक बचेगा तो हम उसको छोड़ देंगे, ठीक है ना। तो आपको क्या करना है, दो दो जो पेयर बनाए, जैसे ये 0 8 है, आप देखिए 0 8 को हम 11 से डिवाइड करें तो हमें कितना बच रहा है या कितने की कमी पड़ रही है। तो आप कहेंगे कि सर 11 को अगर 11 से अगर मैं 0 8 को डिवाइड करता हूं तो हमें 8 3 11 3 की कमी पड़ रही है, तो -3 लिख लिया। हमें 3 की कमी पड़ रही है, -3 लिख लिया, ठीक है ना, -3 लिख लिया। और ये देखिए 3 है, 3 को कितने की कमी पड़ रही है, 3 को तो बहुत बड़े नंबर की कमी पड़ रही है, तो हम ये ना लिख करके ये कहेंगे कि 3 खुद 3 आ गया, 3 खुद 3 आ गया, +3 एक्स्ट्रा है। हम सोचेंगे कि हमने यहाँ कुछ डिवाइड किया ही नहीं। अभी 3-4 क्वेश्चन करूंगा समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। तो देखिए ये 3 है, ये +3 है, अगर सम ये 0 हो जाए तो 11 से डिविजिबल हो जाता है, अगर सम 0 हो जाए तो 11 से डिविजिबल हो जाता है। देखिए अगला देखिए यहाँ पे, अब मैं बताता हूँ अगला देखिए, अगला मैं कह रहा हूं 1331, 1331, 1331 में आपने दो दो की पेयरिंग करी, ठीक है ना। 1331 में दो दो की पेयरिंग करी तो 31 में अगर मैं 11 का भाग दूं तो कितना ज्यादा या कितना कम, अगर मैं 13 में 11 का भाग दूं तो कितना ज्यादा कितना कम बताइए। ये आपका 2 नंबर कम तो -2, 2 कम। 13 में भाग दूं 11 का तो कितना ज्यादा, 2 ज्यादा, इन दोनों को जोड़ दो, 0 आ रहा है, मतलब 1331 0 से डिविजिबल है, 1331 0 से डिविजिबल है, ठीक है ना। 1331 आपका 0 से डिविजिबल है। अगला देखिए अगला, देखिए अगला यहाँ पे मैं बताऊंगा आपको तीसरा एग्जाम्पल। देखिए क्या कह रहा है, मैंने लिखा 61,809, 61,809, ठीक है ना, 61,809। आपने कहा कि सर हम इसकी दो दो की कर लेते हैं पेयरिंग, 1 2 और ये सिंगल बचा। 9 को कितना चाहिए, 2 चाहिए, मतलब ये -2 है, -2 मतलब इसको 2 चाहिए है ना, ये रिमाइंडर ही तो लिख रहे हैं इनडायरेक्टली। -2 क्या है, रिमाइंडर है। अब देखिए रिमाइंडर दो तरीके के होते हैं, पॉजिटिव भी होता है निगेटिव भी होता है। तो हमने कहा 9 को 2 चाहिए, 2 तो -2 कर दिया, उसको चाहिए नीड है तो -2। 18 में देखिए, 18 में कितना ज्यादा है या कितना कम है, आप इसको दो तरीके से देख सकते हैं। अगर इसको 22 के हिसाब से देखोगे तो 4 कम है, और अगर इसको 11 के हिसाब से देखोगे तो 7 ज्यादा है। तो हमने कहा 22 के हिसाब से देखते हैं इसको, तो ये 4 कम है। 6 को 6 ही रख दीजिए, तो ये 6 4 2 0 आएगा, कितना आएगा, 0 आएगा, मतलब ये डिविजिबल है। बताइए बताइए, क्लियर है, क्लियर है। चलिए एक दो क्वेश्चन और करते हैं इस पे, तब आपको मजबूती आएगी। एक दो क्वेश्चन आपका और कर देते हैं तो आपको इसमें आ जाएगी मजबूती, और ये जो मजबूती आएगी ना ये बहुत आपको मदद करेगी। देखिए मैं कैलकुलेटर खोलता हूँ, एक 11 का मल्टीपल लेता हूँ, ऐसे ही एक 11 का मैंने लिया मल्टीपल, 11 गुणा कुछ भी कर दिया, ये आ गया, देखो ये आ गया 71 34 00 और 16। ये 11 का मल्टीपल है, ये कैलकुलेटर ने बताया है। तो क्या कैलकुलेटर गलत हो सकता है? नहीं होगा, ठीक है ना। चलिए 2 2 की पेयरिंग करते हैं, 2 2 2 2, ठीक है। 16 में अगर मैं 11 से देखूं तो 5 ज्यादा है, 5 ज्यादा है। 0 में तो कोई मतलब ही नहीं है। 34 में 1 ज्यादा है और 77 में 6 कम है, 77 में 6 कम है, तो -6 + 1 + 6 0, ये 11 से डिविजिबल है। ये ऑड नंबर जोड़ना, इवन प्लेसेस जोड़ना, ये सब नहीं, ये सब बहुत लेंदी है कि ऑड जोड़ो फिर इवन को जोड़ो फिर उनका डिफरेंस निकालो। मुझे वो भी पता है कि इनमें ऑड को जोड़ो, देखो 6 0 4 1 कितना हो जाएगा, 6 0 0 6 4 10 और 1 11। फिर इवन को जोड़ो, क्या इवन क्या, 1 0 1 3 4 7 11। अगर इनका डिफरेंस 0 या 11 आता है तो ये 11 से डिविजिबल होता है। एक ये भी तरीका है, किसी ने मुझसे बोला भी था, किसी ने मुझसे बोला भी था।
5 कम है, कहाँ 5 कम है? 77 होना चाहिए ना, ये 5 कम है, ये 5 ज्यादा है। 11 एकम 11, 11 5 16, तो 5 ज्यादा है। ये देखो 1 ज्यादा है, यहाँ 6 कम है। हाँ, लेकिन हमारे में 0 ही आ जाएगा। अगर आप इसको +6 ले लोगे तो 11 आ जाएगा। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दो तरीके थे, यहाँ पे दो तरीके थे क्या, एक तो हमने कहा -6, क्योंकि ये 77 में -6 कर रहा है। अगर हम इसको 66 के हिसाब से देखें, 11 छक्के 66, तो ये +7 हो जाएगा, तब ये 7 5 12 और 13, तब वो अलग चीज है, वो अलग चीज है। आप देखेंगे तो ये 0 हो जाएगा। सर जी रिमाइंडर प्लस माइनस कुछ भी ले सकते हैं ना, एक ही नंबर का रिमाइंडर प्लस माइनस एक जैसा नहीं होता है। चलिए मैं रिमाइंडर की बात कर लेता हूं। जैसे मैंने कहा 2 से 5 को डिवाइड करिए, 2 से 5 को डिवाइड करिए तो आपने कहा सर एक रिमाइंडर आता है। 2 से 5 को डिवाइड करने पे एक रिमाइंडर आता है प्लस का, लेकिन यहां तो चलो -1 सेम आ जाएगा। मैंने कहा सपोज करिए 19, 19 को 4 से डिवाइड करिए, 19 को 4 से डिवाइड करिए तो 4 चौके 16, 3 रिमाइंडर आता है प्लस का, एक रिमाइंडर हो गया प्लस का 3। अगर हम 4 को 19 को 4 से डिवाइड करते हैं तो प्लस का 3 रिमाइंडर आया। दूसरा तरीका क्या है, माइनस का 1 रिमाइंडर भी आता है। कैसे, अगर हम इसको सोच ले 19 नहीं है ये 20 है, तो 20 अपने मन से किया है एक जोड़ के, तो आपने कहा कि इसमें अगर एक जोड़ ले तो ये 4 से पूरा पूरा कट जाता है, तो जो जोड़े थे वो घटाना भी पड़ेगा, जो जोड़े थे वो घटाना भी पड़ेगा। तो इसका या तो प्लस का 3 रिमाइंडर है या तो माइनस का 1 रिमाइंडर है। मतलब किसी का भी रिमाइंडर प्लस माइनस दोनों में सोचा जा सकता है। ये कभी मत सोच लेना कि +3 है तो -3 भी होगा। बात समझ में आ रही है? यहाँ पे +3 है तो फिर -1 है, ये बात समझ में आ रही है? हाँ, +3 है तो फिर -1 है। हाँ, डिविजुअल होगा, 11 आ गया तब भी डिविजुअल होगा लोन पेयर, ठीक है। चलिए चलिए ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए सभी लोग को नमस्कार, जय हिंद। अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और मेहनत करते रहिए ताबड़तोड़। अगली क्लास जो होगी उसमें हम लोग कुछ नया इंटरेस्टिंग और एकदम धमाकेदार कुछ शुरुआत करेंगे, क्योंकि मेंसुरेशन खत्म हो गया है, नंबर थ्योरी में Divisibility रूल हो गया है, अब कुछ बड़ा करेंगे, तूफानी करेंगे, तैयार रहना। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए सभी लोग को नमस्कार, जय हिंद।